अगर कोई व्यक्ति दक्ष है तो उसकी दक्षता की या दक्षता के बाद सक्षमता की जांच हो सकती है। इस तरह के कई प्रश्न शिक्षक उठा रहे हैं कि मैं दक्षता परीक्षा, पात्रता परीक्षा पास कर गया हूं और अब सरकार राज्यकर्मी की दर्जा देने के लिए हमारी सक्षमता को जांच करना चाह रही है, सक्षमता परीक्षा लेना चाह रही है। तो ऐसा कहीं होता है क्या? यह शिक्षक सवाल उठा रहे हैं कि जब आप हमें दक्षता परीक्षा लेकर दक्ष घोषित कर दिए तो अब सक्षमता क्या है? दक्ष व्यक्ति की क्षमता को अब जांच कर रहे हैं। हो क्या गया है शिक्षा विभाग को, या फिर बड़े बड़े पदाधिकारियों की जो ऐसा राय विचार देकर इस बात को ला रहे हैं। शिक्षक सवाल उठा रहे हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने पंद्रह अगस्त दो हज़ार तेईस को ऐलान किया था कि बिहार के नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा मिलेगा। पहले भी मुख्यमंत्री कहते आए हैं कि हम ही ने दिया है और हम ही देंगे और हम ही सब कुछ करेंगे। अपने बात पर कायम हैं, लेकिन थोड़ा सा थोड़ा सा रह जा रहा है, यानी कि कुछ न कुछ कमी शिक्षक महसूस कर रहे हैं। मुख्यमंत्री राज्यकर्मी की दर्जा देने की बात अब तक आज तक कर रहे हैं, लेकिन परीक्षा लेकर, सक्षमता की परीक्षा लेने के बाद सवाल खड़ा हो रहा है। अब शिक्षक नियमावली दो हज़ार तेईस, विशिष्ट शिक्षक नियमावली दो हज़ार तेईस बनकर तैयार हो गया है, जिसका प्रारूप सरकार ने सार्वजनिक किया है और इसमें संशोधन या विचार हेतु मांगा है। अब शिक्षक इसमें संशोधन के लिए विचार देना शुरू कर चुके हैं। कौन क्या विचार दिए हैं इस बात को भी हम आपके बीच लाएंगे। लेकिन शिक्षकों को अब राज्यकर्मी का दर्जा मिलना तय हो गया है। अब परीक्षा होगी या ना होगी, वीडियो के अंत तक बने रहिए। दक्षता के बाद सक्षमता, आखिर यह क्या कुछ है? नमस्कार, इस समय आपके साथ मैं हूं सुनील बॉबी और आप शिक्षा विभाग की खास खबर को देख रहे हैं। बता दें, बिहार के नियोजित शिक्षकों के लिए यह खबर है कि दस्ता के बाद फिर सक्षमता परीक्षा। क्या शिक्षक, क्या बिहार के नियोजित शिक्षक एक मजाक बन गए हैं? जब चाहे जो चाहे जैसा चाहे प्रयोग कर ले। यह सवाल शिक्षकों के बीच से आ रहे हैं। सोशल मीडिया भरा पड़ा हुआ है। बात करने से पहले आपसे आग्रह है कि अगर पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं या अब तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए हमेशा आवाज़ उठाते रहते हैं, आपकी बातों को सरकार तक और सरकार की बात आप तक पहुंचाने का काम करते हैं। तो आपका ये दायित्व जरूर बनता है कि आपकी आवाज़ और बुलंद हो। इसके लिए आप हमें शक्ति के रूप में सब्सक्राइब बटन को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक जरूर कीजिए और आपके मन में क्या विचार आता है, क्या इसमें संशोधन की जरूरत है, कमेंट करके जरूर बताइए। और यह जरूर लिखिए, कमेंट कीजिए इसमें क्या संशोधन की जरूरत है, उस विषय को लिखिए। चार लाइन, दस लाइन, पंद्रह लाइन जो में लिखना है लिखिए और अपना नाम, विद्यालय का नाम, प्रखंड और जिला जरूर लिखिए, ताकि हर चीज को, आपकी बातों को सरकार तक पहुंचाने का काम हम करेंगे। तो बात करते हैं, एक ही विद्यालय में, एक ही स्कूल में कई समवर्ग के शिक्षक रहे, कई तरह के शिक्षक रहे, तो गुणवत्तापूर्ण की परिकल्पना मजाक बन जाएगा। हाँ, ये जरूर कहेंगे कि अब जो है इन्हीं शिक्षकों के बदौलत बिहार में गुणवत्तापूर्ण शिक्षा शुरू हो गया है। सरकार भी रोज बयान दे रही है, के के पाठक बयान दे रहे हैं कि स्कूली व्यवस्था काफी कुछ बदल चुका है, खास हो गया है, बेहतर हो गया है, बच्चे स्कूल आने लगे हैं, बच्चों की का अच्छा तादाद हो गया, संख्या बढ़ गई है, शिक्षक नियमित आने लगे हैं और बहुत अच्छा गुणवत्तापूर्ण शिक्षा हो रही है। रोज के के पाठक का बयान आ रहा है, रोज सरकार की बयान आ रही है, तमाम विपक्ष के और पक्ष के लोग भी इस बात को मान रहे हैं। तो वही किसके बदौलत? बिहार के शिक्षकों के बदौलत ही हो रहा है। तो क्या शिक्षक की मांग पूरी नहीं होनी चाहिए? यह सवाल बनता है। होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? आखिर दस्ता परीक्षा क्यों ले ली गई थी और दस्ता परीक्षा पास करने के बाद अब सक्षमता परीक्षा क्यों? क्या कुछ भी हम मांगेंगे तो उसमें देने के पहले एक परीक्षा बुलाइएगा? प्रश्न है। बात तो जरूरी है। कई राज्यों की बात परिवर्तनकारी प्रारंभिक शिक्षक संघ के प्रदेश अध्यक्ष बंशीधर ब्रजवासी ने किया है कि कई केंद्र राज्यों में जो पहले नियोजन पर बहाल हुए थे, कॉन्ट्रैक्ट पर बहाल हुए थे और सरकार उन्हें राज्यकर्मी का दर्जा दिया तो बिना किसी परीक्षा को।
तो बिहार में ऐसा क्यों? क्या यहाँ के लिए अलग संविधान बने हुए हैं? खैर, बात की बात चर्चा कर रहे थे कि अगर परीक्षा देने के बाद भी, हालांकि बंशीधर ब्रजवासी साफ शब्दों में कह दिया है एक मीडिया बयान में कि परीक्षा नहीं होगी, सरकार को कटघरे में खड़ा करेंगे, किस नियम किस आधार पर परीक्षा लेने की बात की जाती है। दक्ष व्यक्ति को फिर सक्षमता जांचने का अधिकार नहीं है। खैर, परीक्षा होगी या न होगी, लेकिन उनके अनुसार परीक्षा नहीं होगी। अब बात करते हैं कि अगर राजकर्मी की दर्जा मिलता है तो प्रोन्नति का लाभ मिलेगा या नहीं? जरूर मिलेगा। अब इसको लेकर हम आपको बता दें कि आज ही सोशल मीडिया पर यह लेटर आया है प्रारंभिक शिक्षक कल्याण संघ का, जिनका अध्यक्ष प्रदेश अध्यक्ष शशि रंजन सुमन और महासचिव आनंद मिश्रा हैं। उन्होंने भी जो आज नियोजित शिक्षक हैं और परीक्षा पास करने के बाद विशिष्ट शिक्षक बन जाएंगे, उनके लिए सरकार ने विशिष्ट शिक्षक नियमावली बनाई है और उस नियमावली का कुछ प्रारूप सार्वजनिक किया गया है और लोगों से राय मांगी गई है। तो संशोधन हेतु प्रारंभिक शिक्षक कल्याण संघ के द्वारा जो है कई बिंदुओं पर सरकार के पास में अपना विचार दिया गया है और जिस वेबसाइट को दिया गया था उस वेबसाइट वेबसाइट पर इस पत्र को डाला गया है और संशोधन की मांग की गई है। यानी कि जो विशिष्ट शिक्षक नियमावली बनाई गई है उसमें मांग किया गया है। सबसे पहले उन्होंने बिहार विद्यालय विशिष्ट शिक्षक नियमावली दो हज़ार तेईस के प्रारूप में संशोधन करने हेतु अपना सुझाव दिए। इसमें पहला है, एक ही विद्यालय में शिक्षकों के कई समवर्ग बनाए जाने से शिक्षकों में आपसी विद्वेष के कारण शैक्षणिक वातावरण पर प्रभाव पड़ेगा, इसलिए बिहार शिक्षक माहौल को बेहतर हो सके इसके लिए जो है खास व्यवस्था की जाएगी, करनी चाहिए। दूसरा है, यानी कि इनका कहना है कि बिहार विद्यालय अध्यापक नियुक्ति स्थानांतरण में कार्रवाई सेवा शर्त नियमावली दो हज़ार तेईस के बराबर लाने की जगह बिहार राज्य विद्यालय अध्यापक अध्यापक नियमावली दो हज़ार तेईस ने नियमावली में के अधीन बिना शर्त सामाजिक समाज सामंजित किया जाए, यानी कि अलग अलग समवर्ग की बातें नहीं कर रहे हैं, एक ही तरह के शिक्षक को। दूसरा किया गया है नियमावली में कंडिका चार सक्षमता परीक्षा, यानी कि परीक्षा की बात नहीं की जाए, बिना परीक्षा के राजकर्मी की दर्जा दिया है। तीसरा है नियमावली की कंडिका आठ, यानी कि आठ में उपकंडिका आठ दशमलव एक पूर्व से कार्यरत शिक्षकों के वेतन के संबंध में स्पष्ट रूप से वेतन संरक्षण का लाभ देते हुए पे मैट्रिक्स तालिका के आलोक में समस्थानिक लेवल इंडेक्स के वेतन निर्धारण का उल्लेख होना चाहिए। और उपखंडिका की भी बात की गई है। इसी तरह से आगे जो है बात की गई है, यानी कि कई तरह के इसमें बिंदु बनाए गए हैं। चौथा है नियमावली कंडिका नौ प्रोन्नति की भी बात इन्होंने की है, जिसमें वित्तीय उन्नयन और पांचवा जो है पेंशन और उपादान, छठा है अर्जित अवकाश की बात की है और सातवां है शिक्षकों के आश्रितों जो अनुकंपा पर बहाल हैं, कार्यालय सहायक और परिचारी के पद पर उन्हें भी प्रारूप में शामिल किया जाना चाहिए। और आठवां है शारीरिक शिक्षक व स्वास्थ्य अनुदेशकों को भी प्रारूप में शामिल किया जाए। यह इनके तरफ से विचार आए हैं। वहीं परिवर्तनकारी प्रारंभिक शिक्षक संघ की ओर से भी आया है, परिवर्तनकारी प्रारंभिक शिक्षक संघ के पास से भी आया है, इन जिसमें उनका नाम है, हम आपको बता दें, यह भी सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हैं। राम कलेवर, जिलाध्यक्ष परिवर्तनकारी प्रारंभिक शिक्षक संघ सीतामढ़ी, उन्होंने भी अपनी बातों को सुझाव दिया है, जिसमें उन्होंने कहा है एक ही विद्यालय में शिक्षक कार्य करने वाले शिक्षकों को अलग अलग नामकरण करने से उसमें वंचित किया जाए, यानी कि एक ही तरह के शिक्षक को। दूसरा है वर्षों से कार्यरत नियोजित शिक्षकों की परीक्षा लेने एवं तीसरी बार अनुत्तीर्ण होने पर सेवा मुक्त करने का प्रावधान न्यायोचित नहीं है। उन्होंने तीसरी बार कहा है कि पंचायती राज और नगर निकाय संस्था के अंतर्गत कार्यरत नियोजित शिक्षकों को शिक्षक नियोजन नियमावली दो हज़ार बारह यथा संशोधित नियमावली दो हज़ार बीस में निहित प्रावधान के आलोक में प्रोन्नति की व्यवस्था यथावत रखा जाए। उन्होंने चौथी बात कहा कि भारत सरकार द्वारा निर्धारित सातवें वेतन आयोग से अनुशंसित वेतनमान के इंडेक्स लेवल के समस्थानिक या एक लेवल ऊपर वेतन का निर्धारण किया जाए। पेंशन और ग्रेजुएटी, समूह जीवन बीमा और अर्जित अवकाश के वित्तीय लाभ सहित अन्य सुविधाओं की भी बात की है। छठा उन्होंने कहा कि वरीयता का निर्धारण नियुक्ति तिथि को आधार बनाकर किया जाए, यह राम कलेवर जी के द्वारा कहा गया है। वहीं कई और शिक्षक संघर्ष मोर्चा ने भी इस बात को उठाया है। शिक्षक मोर्चा ने स्वागत करते हुए संशोधन की भी बात की है। आपको बता दें कि शिक्षकों को बात कुछ और कहा जा रहा है कि कुछ लोग कह रहे हैं कि शिक्षकों को भ्रमित किया जा रहा है। और नियमावली में ड्राफ्ट पर आनंद पुष्कर ने सौंपे हैं अपना सुझाव, यानी आनंद पुष्कर जो है वो भी अपना सुझाव समझते हैं। और इधर शिक्षक नेता समरेंद्र बहादुर ने कहा है कि कब तक शिक्षकों को अग्नि परीक्षा देनी होगी, कितनी बार देनी होगी, सरकार से प्रश्न किया है कि इस तरह की व्यवस्था क्या कुछ होगा। तो निश्चित तौर पर शिक्षकों से मेरा आग्रह है कि उनको तो मिलेगा ही, धैर्य रखें, लेकिन अपनी बात को जरूर रखिए। सभी शिक्षक जो वेबसाइट जारी किया गया है, अपना विचार जरूर दीजिए। और इतना लंबा चौड़ा कहने से बेहतर है कि जो शॉर्टकट जो बातें होती है वो बात जरूर रखें। आप एक दो लाइन चार लाइन में लिख सकते हैं, उसके लिए पूरा लंबा ढाढ़ा लिखने की बात नहीं है। लंबा ढाढ़ा जो आपके प्रदेश अध्यक्ष हैं, जो संगठन के मुख्य हैं, वो लिख देंगे। और एक चीज कम से कम जो है परीक्षा चाहे जो भी है जरूर लिखिए, यह आपके हक की बात हो सकती है। तो बस वीडियो लंबी नहीं हो, दूसरे पार्ट में हम चर्चा करेंगे कि और किन लोगों ने लिखा है और क्या चाहते हैं और सरकार की क्या मंशा है। लेकिन निश्चित तौर पर यह अब कंफर्म हो गया है कि शिक्षकों को राजकर्मी का दर्जा मिलकर ही रहेगा। बस आपके लिए दशहरा दशहरे पर्व का एक तोहफे के रूप में बहुत जल्द कैबिनेट से भी मुहर लगने वाली है। फिर मिलते हैं, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।